साल दो हजार चौबीस में किस दिन पूर्ण सूर्य ग्रहन लगने वाला है? आपके लिए ओप्षन है A. आठ अप्रेल B. नौ अप्रेल C. दस अप्रेल D. इन में से कोई नहीं सही आंसर है A. आठ अप्रेल A. आठ अप्रेल दो हजार चौबीस को लगने वाला पूर्ण सूर्य ग्रहन कहां पर दिखाए पड़ेगे आपके लिए ओप्षन है A. कनाडा B. उतरी अमेरिका C. मेकसिको D. उप्रोप्ट सभी E. इन में से कोई नहीं सही जवाब है D. उप्रोप्ट सभी 8 अप्रेल दो हजार चौबीस को लगने वाला पूर्ण सूर्य ग्रहन कितने लंबे होंगे A. चार मिनट साथ सेकंड B. चार मिनट आठ सेकंड C. चार मिनट नौ सेकंड D. इन में से कोई नहीं सही जवाब है C. चार मिनट नौ सेकंड कितने महीने में प्रित्वी के किसी न किसी हिस्से में सूर्य ग्रहन लगते ही रहते हैं A. हर सोलह महीने B. हर सत्रह महीने C. हर अठारह महीने D. इन में से कोई नहीं सही जवाब है C. हर अठारह महीने सूर्य ग्रहंग क्यों लगता है? A. सूर्य और चंद्रमा के बीच प्रित्वी के आने से B. सूर्य और प्रित्वी के बीच चंद्रमा के आने से C. उप्रोक्त दोनो D. इन में से कोई नहीं सही जवाब है B. सूर्य और पृत्वी के बीच चंद्रमा के आने से इन में से कौन सी घटना सूर्य ग्रहन की देन है A. सापेक्षता के सिध्धान्त की पुष्टी B. पृत्वी गोल होने की प्रमानन C. हीलियम की खोच D. ओप्रोप्ट सभी E. इन में से कोई नहीं सही जवाब है D. ओप्रोप्ट सभी